Jai Hind. आप सभी Ex Servicemen भाइयों का आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bureau of Indian Standards यानी कि भारतीय मानक ब्यूरो, जो कि दोस्तों Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Government of India के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों, इस डिपार्टमेंट में जो है सीनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट, स्टेनोग्राफर और जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट और Sr Technician के पदों पर Ex Servicemen के लिए Vacancies निकाली गई हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं वैकेंसी से संबंधित आपको ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले तो दोस्तों डिटेल्स ऑफ Vacancies के बारे में आपको बता देते हैं। ग्रुप सी की दोस्तों ये पोस्ट हैं जो कि Ex Servicemen के लिए रिजर्व हैं। तो इनमें सबसे पहले आता है दोस्तों स्टेनोग्राफर। तो स्टेनोग्राफर का दोस्तों पे लेवल 4 है और यहाँ पर केवल Ex Servicemen के लिए दोस्तों एक वैकेंसी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों ये ई एक्स एस एम जो है वो Ex Servicemen लिखा हुआ है और इसकी यहाँ पर डिटेल भी दी गई है। E X S M means ex serviceman. Okay, चलिए अब चलते हैं दोस्तों सीनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट, जिसके लिए पहले हम Upper Division Clerk भी बोलते थे। इसका भी दोस्तों जो पे लेवल है वो 4 है और इसमें दोस्तों 12 Vacancies Ex Servicemen के लिए हैं। जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट, जिसको हम दोस्तों Lower Division Clerk पहले बोलते थे, इसका जो पे लेवल है वो है 2 और इसमें Ex Servicemen के लिए 7 Vacancies रिजर्व्ड हैं। नेक्स्ट आती है दोस्तों Sr Technician, ये भी दोस्तों ग्रुप सी की पोस्ट है, पे लेवल इसका 4 है और इसमें भी Ex Servicemen के लिए केवल एक वैकेंसी रिजर्व्ड है। ठीक है, चलिए अब चलते हैं आगे दोस्तों और बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की। ठीक है, तो अगर आप दोस्तों स्टेनोग्राफर के पद पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए क्या-क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आपके लिए क्या-क्या जो है वो एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले तो आप दोस्तों बैचलर डिग्री आपके पास में होनी चाहिए, यानी कि आप किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होना जरूरी है। उसके बाद में दोस्तों आपके पास में कंप्यूटर की जो है वो नॉलेज होनी चाहिए। और तीसरी चीज़ है दोस्तों शॉर्ट हैंड। मेन चीज़ है दोस्तों स्टेनोग्राफर के एग्जाम के लिए शॉर्ट हैंड। आप हिंदी या फिर इंग्लिश किसी की भी शॉर्ट हैंड अगर आपको आती है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको जो टेस्ट होगा उसमें आपको 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड से जो है वो यहाँ पर शॉर्ट हैंड लिखनी पड़ेगी। ओके, आगे चलते हैं दोस्तों सीनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट। तो सीनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट या फिर Upper Division Clerk यानी कि यूडीसी के पदों पर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए किसी भी यूनिवर्सिटी से दोस्तों जो है वो बैचलर डिग्री यानी कि ग्रेजुएट होना जरूरी है और आपकी जो है दोस्तों टाइपिंग स्पीड होगी जिसमें आपके लिए 2000 की डिप्रेशन जो है वो 15 मिनट्स में आपको मारनी होगी, ठीक है। यानी कि आपको 15 मिनट का टाइम दिया जाएगा जिसमें आपको 2000 की डिप्रेशन जो है वो करनी होगी। उसके बाद में दोस्तों आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट पर आपका टेस्ट होगा, जिसमें एक्सेल के लिए आपको दोस्तों 15 मिनट का टेस्ट होगा और पावर पॉइंट के लिए भी आपका 15 मिनट का जो है वो टेस्ट होगा। नॉर्मल आपसे प्रेजेंटेशन या फिर फॉर्मूलेस वगैरह लगवा के देखते हैं, जैसे कि टेबल बनाना आपको आती है नहीं है, नॉर्मल टेस्ट होता है, ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। इसी प्रकार अगर आप जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट या फिर LDC के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आपको दोस्तों ग्रेजुएट होना जरूरी है और आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा दोस्तों, जिसमें the candidate should be proficient at least up to level five of naval level five of national skill qualification framework, ठीक है। तो आपका जो है वो टाइपिंग की टेस्ट होगा दोस्तों, जिसमें आपको 35, ठीक है, 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड से आपको टाइपिंग करनी होगी और 30 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड से अगर आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो आपको टाइपिंग का टेस्ट देना होगा। ओके, Sr Technician, ठीक है, अगर आप सीनियर टेक्नीशियन के पदों पर अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए टेंथ क्लास जो है वो पास होना जरूरी है। इसके साथ साथ दोस्तों आपके लिए आईटीआई सर्टिफिकेट आपको होना जरूरी है, वो भी इन ट्रेड्स में, electronics sorry electrician, fitter, carpenter, plumber, wireman, welder. और ये जो आईटीआई के ट्रेड्स दी गई हैं, इन ट्रेड्स में अगर आपके पास में आईटीआई का सर्टिफिकेट है तो आप सीनियर टेक्नीशियन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसका काफ़ी अच्छा पे लेवल है दोस्तों, पे लेवल 4, जो कि यूडीसी और स्टेनोग्राफर के बराबर है। अब चलते हैं दोस्तों आगे। आपको मैं बता दूं कि ये जो एप्लीकेशंस हैं वो BIS की Official website पर ओपन हो चुकी हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं 9 सितंबर यानी कि आज से। इसका लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एग्जामिनेशन की। तो स्ट्रक्चर ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन, आपका एक ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा जिसमें आपको मिनिमम दोस्तों 50% मार्क्स लाना जरूरी होंगे for the next stage of selection के लिए, ठीक है। चलिए, तो assistant section officer, personal assistant, stenographer, senior secretariat assistant और जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट के लिए आपका दोस्तों जो टेस्ट होगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा, वो इस प्रकार होगा, ठीक है। तो टोटल मार्क्स होंगे दोस्तों 150, नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे 150 और नंबर ऑफ मिनट्स होंगे आपके पास में 120, ठीक है। तो 150 में से आपको 75 नंबर जो है वो लाना जरूरी होंगे for the next selection process के लिए, ठीक है। ओके, तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 50 क्वेश्चंस होंगे 50 नंबर के, जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन होंगे 25 नंबर के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 25 नंबर होंगे पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन होंगे 25 नंबर के, और इंग्लिश लैंग्वेज के दोस्तों 50 क्वेश्चन होंगे 50 नंबर के। तो इस प्रकार आपके 150 क्वेश्चन 150 नंबर के होंगे, जिसके लिए आपको टाइम दिया जाएगा 120 मिनट यानी कि 2 घंटे, और 50% मार्क्स लाना आपके लिए इसमें जो है वो जरूरी है। अब बात कर लें दोस्तों अपर एज रिलैक्सेशन की। तो दोस्तों अगर आप Ex Servicemen हैं और ग्रुप सी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो भी दोस्तों हमारे लिए चार पोस्ट हैं, चारों के चारों ग्रुप सी के अंतर्गत आती हैं। तो इसमें आपको दोस्तों अगर आप जनरल कैटेगरी के Ex Servicemen हैं तो आपको तीन साल की छूट मिलेगी, और ओबीसी कैटेगरी के अगर आप Ex Servicemen तो आपको छः साल की छूट मिलेगी, और आप एस सी एस टी कैटेगरी के अगर Ex Servicemen हैं तो आपको आठ साल की जो है छूट मिलेगी। तो इसमें आपको अपनी एज रिलैक्सेशन निकालनी कैसे है, अपर एज लिमिट। तो आपकी अपर एज लिमिट दोस्तों ये है कि आपकी जितनी भी एज है उसमें से आप अपनी सर्विस माइनस कर दीजिए और आप जिस कैटेगरी के हैं उसके सामने जैसे तीन साल, छः साल या फिर आठ साल की जो एज लिमिट दी गई है उसको माइनस कर दीजिए। फिर जो आपकी एज है दोस्तों वो आपको यहाँ पर जितनी भी इसमें एज मांगी जा रही है उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए ओके, आगे चलते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की, जैसे कि आपके एग्जामिनेशन सेंटर। तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो BIS headquarter दिल्ली और उसकी जो ऑफिस हैं ऑल ओवर इंडिया में उन सभी के लिए है। तो आपकी पोस्टिंग कहाँ पर होती है वो आपके मार्क्स के हिसाब से तय करेगा। तो आपके जो एग्जामिनेशन दोस्तों होना है वो इन सिटीज़ में होना है, मैं सभी को पढ़ के नहीं बता सकता। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें या फिर इस Notification के लिए हमारे Telegram Channel से इसको डाउनलोड कर लें, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि कौन कौन से सिटीज़ में ये जो है वो एग्जामिनेशन होने हैं। और अप्लाई कैसे करना है दोस्तों, इसमें पूरा का पूरा डिटेल दी गई है। ये है इनकी Official website जहां से आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इस वेबसाइट का लिंक जो है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो की हाँ नंबर वन सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों ये रह जाती, थोड़ा सा मैं भूल गया था इसके लिए। तो रजिस्ट्रेशन कब से आपके स्टार्ट होंगे, तो 9 सितंबर 2024 से 30 सितंबर 2024 तक ऑनलाइन एप्लीकेशन आप फिल कर सकते हैं। और आपका जो एडमिट कार्ड है वो 10 days before the examination date आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा। और आपका जो एग्जाम है वो नवंबर 2024 में टेंटेटिवली शेड्यूल है एग्जाम के लिए। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर video pasand aye तो video को like और चैनल को subscribe जरूर कर लेना। Jai Hind, जय भारत।